तो पूरे देश में आज होली पूरे उल्लास के वातावरण में मनाई जा रही है। कोरोना के गाइडलाइंस का भी पालन करते हुए लोग नजर आ रहे हैं और निर्देश भी दिए गए हैं तमाम अधिकारियों को। इसी के साथ मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan ने प्रदेशवासियों को होली के पर्व पर सभी को शुभकामनाएं भी दी हैं। तो मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan ने प्रदेशवासियों को होली की शुभकामनाएं तो दी, लेकिन साथ ही साथ अपील सबसे की है कि ये होली सावधानी के साथ मनाएं। जो गाइडलाइंस प्रशासन ने जारी की हैं उनका पालन करते रहें, भीड़भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचें। इसी के साथ में आज देश भर में होली का यह त्योहार मनाया जा रहा है। मुख्यमंत्री खुद पन्ना में मौजूद हैं, अपने पूरे परिवार के साथ पन्ना में ही होली मनाएंगे। तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan आज अपने परिवार के साथ पन्ना में प्राकृतिक सौंदर्य के बीच त्योहार मनाएंगे। बताया जा रहा है कि अमानगंज रोड में जंगल के अंदर बने होटल में सीएम ठहरे हुए हैं, वो होली का पर्व वहां मनाएंगे। इससे पहले मुख्यमंत्री ने सभी प्रदेशवासियों को होली की शुभकामनाएं दी और कोरोना काल में नियमों का पालन करते हुए त्योहार मनाने की अपील भी की। हमारे साथ हमारे सहयोगी शुभम भोपाल से लाइव जुड़ रहे हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। शुभम, ये होली किसी भी होली से अलग है। इस बार व्यापारी इंतजार कर रहे थे कि 2020 में जैसी होली उन्होंने देखी, नुकसान झेला, इस बार वैसा नहीं होगा, लेकिन इस बार भी कोरोना का साया मंडरा रहा है। कल मुख्यमंत्री ने साफ निर्देश भी दे दिए कि गाइडलाइंस का पालन करते हुए होली मनाए। किस तरीके से तस्वीरें आप देख रहे हैं?
जी बिल्कुल ठीक कहा आपने सपना कि <clears throat> पिछले वर्ष किस तरह से हमने होली देखी थी। सबसे बुरी होली 2020 की मानी जाती है, जब तमाम तरह का नुकसान हुआ और साथ ही साथ लोग भी संक्रमित हो रहे थे, लोगों की जानें जा रही थी। मगर उम्मीद ये की जा रही थी कि 2021 की होली रंगों वाली होली होगी, मगर इस बार भी बेरंग ही होली नज़र आ रही है। मुख्यमंत्री Shivraj singh chouhan ने एक नया अभियान छेड़ा है जिसमें उन्होंने कहा है कि मेरी होली मेरे घर, आप अपनों के साथ होली मनाएं और अपने घर पर ही होली मनाएं, कहीं बाहर न जाएं, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखें, या यूँ कहें कि अगर आप बाहर ही नहीं जाएंगे तो फिर सोशल डिस्टेंसिंग का भी और मास्क लगाने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप घर में ही हैं। तो इस अभियान को तमाम लोग समर्थन भी दे रहे हैं। कल रात को होली का दहन हुआ, उसमें भी हमने देखा था कि 20 लोगों की अनुमति दी गई थी और ज़्यादातर जगहों पर हमने देखा कॉलोनी में, कॉलोनी में भी कि लोगों ने मास्क लगाया हुआ था, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखा हुआ था और ज़्यादा लोग आए भी नहीं थे। तो इस तरह की व्यवस्थाएं या इस तरह की जो गाइडलाइन आई है उसका पालन भी लोग बखूबी कर रहे हैं। अब आज आप देखिए कि कई बड़े-बड़े तरह के आयोजन होली के मौके पर होते थे, मगर भोपाल में ऐसा कोई बड़ा आयोजन नहीं है। इंदौर में आप देख सकते हैं कि बड़े आयोजन होते थे, यहाँ पर भी कोई ऐसा बड़ा आयोजन नहीं है। हालांकि इंदौर में रंग पंचमी के मौके पर बड़ी अच्छी खासी तादाद में राजवाड़े का जो दृश्य देखने को मिलता है वो वाकई में अद्भुत होता है। मगर भोपाल में भी कम नहीं है, यहाँ पर भी नगर निगम के वाहन जो हैं, टैंकर हैं, उससे पानी का रंगों का छिड़काव किया जाता था, मगर उस तरह की तस्वीर इस बार हमें दिखाई नहीं दे रही है। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं इस बार लोगों से भी यही अपील है, चूँकि मुख्यमंत्री खुद अपील कर चुके हैं या तमाम जो धर्मगुरु हैं वो भी अपील कर चुके हैं कि आप होली घर पर ही मनाएं, मेरी होली मेरे घर। तो आज दिन भर ये देखना बेहद दिलचस्प होगा सपना कि भोपाल में क्या कुछ स्थिति रहती है और यहाँ से यहाँ पर लोग घर से बाहर निकलते हैं या नहीं निकलते हैं, घरों में ही सेलिब्रेट करते हैं, और अगर घर से बाहर होली सेलिब्रेट करने निकलते हैं तो फिर प्रशासन की उन पर क्या कुछ कार्रवाई होती है।
कल इंदौर ने एक अच्छी नजीर पेश की है प्रदेश भर के सामने। लॉकडाउन अगर लगाया गया तो वाकई वहां के लोगों ने अच्छा समर्थन दिया है और हमने देखा कि खुद लोग जो है सख्ती बरत रहे हैं। आज भी लॉकडाउन के साय में लोग होली मना रहे हैं। कुछ बारह जिले ऐसे हैं जहां पर लॉकडाउन लगाया गया क्योंकि मामले लगातार बढ़ रहे हैं। उसको लेकर प्रशासन कितना मुस्तैद दिखाई दे रहा है सड़कों पर?
देखिए, बिल्कुल कल रविवार का दिन था और 12 शहरों में लॉकडाउन लगाया गया था रविवार के दिन, शनिवार रात के 9 बजे से आज सुबह सोमवार की सुबह 6 बजे तक। तो उसका अच्छा खासा असर दिखा और लोगों ने इसका विरोध भी नहीं किया, क्योंकि कल भी हम जब भोपाल शहर में घूम रहे थे, लोगों से प्रतिक्रिया ले रहे थे, तो वो सभी यही कह रहे थे कि ये एक अच्छा निर्णय है, क्योंकि जिस तरह से मामले बढ़े हैं उससे देखते हुए अगर सरकार ये फैसला ले रही है, क्योंकि अंतिम विकल्प अगर सपना सरकार के पास कोई है तो वो सिर्फ और सिर्फ लॉकडाउन ही है। आप देखिए, मास्क लगाने को लेकर अपील कर लीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग का ध्यान रखिए, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल, तमाम तरह की चीज़ें आप करते रहिए, मगर अंतिम विकल्प अगर कोरोना को रोकना है तो वो फिर लॉकडाउन ही नज़र आता है।
हम्म।
वो भी इसलिए कि जब लोगों का आपस में संपर्क ही नहीं होगा, जब लोग घरों में ही रहेंगे तो फिर केस जो है वो आना कम होंगे। और इसका एक तरह से हमने पिछले वर्ष देखा था कि दो दो तीन महीने का लॉकडाउन रहा, ऐसा कह सकते हैं कि लाखों करोड़ों लोगों की अगर जान बची तो उस लॉकडाउन की वजह से ही बची, वरना अगर लगातार लोग घूमते रहते, सरकार देरी करती तो क्या से क्या स्थिति हो सकती थी, हम अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में हालांकि मुख्यमंत्री ने एक बात और स्पष्ट कर दी है सपना कि पूरे प्रदेश में जो एक हफ्ते का लॉकडाउन या ऐसी कोई लंबा लॉकडाउन, इसको लेकर मुख्यमंत्री फेवर में नहीं है। उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि मैं नहीं चाहता कि आर्थिक गतिविधियां जो हैं वो रुक जाए, क्योंकि इससे भी लोगों का खासा नुकसान होता है। पिछले वर्ष वो नुकसान झेल चुके हैं, अब कोशिश कर रहे हैं कि इस वर्ष उस नुकसान की भरपाई हो जाए, और अगर ये वर्ष भी उसी तरह का रहा तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उन व्यापारियों का, लोगों का, क्योंकि देखिए आने वाला सीज़न शादियों का है। अब शादियों में मैरिज गार्डन्स, इसके अलावा बैंड बाजा, तमाम टेंट, हर तरह की तैयारियां जो हैं होती है।
जी। हम्म।
अब उन लोगों का खासा नुकसान हुआ है।
जी।
तो मुख्यमंत्री ने ये स्पष्ट किया है कि इस तरह का कोई लॉकडाउन वो लगाने नहीं जा रहे हैं, मगर एक गाइडलाइन शादियों के लिए भी जारी की गई है जिसमें 50 लोग ही अब शादियों में शामिल हो सकेंगे।
तो प्रशासन ने अपनी तरफ से गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। अब जिम्मेदारी आम जनता की बनती है कि वो कैसे इन गाइडलाइंस का पालन करता है। News State भी अपने सभी दर्शकों से अपील करता है, होली मनाएं, जरूर मनाएं, लेकिन अपनों की और अपनी सुरक्षा को देखते हुए तमाम गाइडलाइंस का पालन करते हुए, क्योंकि कोरोना का साया अभी हम सबसे टला नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया शुभम आपका तमाम जानकारी के लिए। होली के पर्व को लेकर पन्ना में भी ग्रामीण अंचलों में फाग गायन कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। बुंदेली फाग गायन सम्मेलन के कार्यक्रम में दूर दूर के ग्रामीण अंचलों से आए कलाकार अपनी प्रस्तुति दे रहे हैं। आपको बता दें कि पन्ना जिले के ग्रामीण अंचलों में फाग गायन की परंपरा लंबे समय से चली आ रही है।